Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। BPSC TRE 2.0 में जो शिक्षक चयनित हुए थे और जिन्होंने सी टेट क्लियर किया था, बीपीएससी ने एक ऑफिशियल लेटर जारी किया है जिसमें ऐसे अभ्यर्थियों के नियुक्ति पत्र को स्थगित किया जाता है। उन सभी अभ्यर्थियों की सूची दी गई है। कहाँ से ये न्यूज़ है? बिहार पटना से न्यूज़ है। BPSC TRE 2 पॉइंट को लेकर बहुत बड़ा बिग अपडेट आ रहा है, जिसमें कुछ चयनित अभ्यर्थियों के नियुक्ति पत्र को स्थगित कर दिया गया है, यानी कैंसिल कर दिया गया है। इसमें हम अभी डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि प्रत्येक बीपीएससी से रिगार्डिंग अपडेट आपको मिलता रहे। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा सभी के संपर्क में आ सके। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी गोपालगंज, प्रेषक जिला शिक्षा पदाधिकारी गोपालगंज सेवा में किया गया है निदेशक को माध्यमिक शिक्षा बिहार पटना को। विषय है BPSC TRE 2.0 द्वारा चयनित सी टेट परीक्षा में 60 प्रतिशत से कम अंक वाले अन्य राज्य की महिला अभ्यर्थियों के संबंध में। यह महिलाओं के संबंध में है, विशेषकर ध्यान दीजिएगा। क्यों है महिलाओं के संबंध में? क्योंकि पुरुषों को तो पहले ही कह दिया गया था कि वो जनरल में ही काउंट होंगे, और जनरल में काउंट होने का मतलब है 60 प्रतिशत ही लाना है, यानी कि उनको सी टेट में 90 नंबर तो उन्हें चाहिए ही चाहिए, 90 मार्क्स उसके कहीं नहीं गए हैं। लेकिन महिलाओं को छूट देने की बात हो रही थी, लेकिन अब वो महिलाएँ जो अदर राज्य से बिलोंग करती हैं, अगर उनके 60 प्रतिशत नहीं हैं तो उनका नियुक्ति पत्र निरस्त किया जाता है। इसमें ये क्या है, क्योंकि अगर उनको 60 प्रतिशत यानी 90 अंक उनके कम हैं, 90 अंक से अगर वो कम है तो इसका मतलब होता है उन्हें किसी न किसी तरीके का रिजर्वेशन दिया जा रहा है। और यहाँ पर कोई रिजर्वेशन की बात हुई नहीं है, क्योंकि उनको तो यूआर में ही काउंट किया जा रहा है, अनरिजर्व्ड में, और अनरिजर्व्ड का होता है 90, यानी कि अनरिजर्व्ड वालों को सी टेट में 90 मार्क्स चाहिए। अब ये 60 प्रतिशत से अगर कम हो रहे हैं और बीपीएससी में वो चयनित हो गए, अब 90 से कम होने का मतलब है अगर वो 82 या 85, 6 ये जितने पर भी कैंडिडेट है, अगर उसका चयन किया जाता है तो इसका मतलब होता है कि उसको रिजर्वेशन दिया जा रहा है, जबकि अदर स्टेट के किसी भी अभ्यर्थी को रिजर्वेशन नहीं दिया गया, उन्हें यूआर में काउंट किया गया है, इसलिए ऐसा किया जा रहा है। यहाँ पर ये परेशान ना हो, बहुत से चैनल पर ये चीज़ वायरल की जा रही है कि BPSC TRE 2 में चयनित सी टेट में 60 प्रतिशत से कम अंक लेने वाले सभी का नियुक्ति पत्र निरस्त। नहीं जी, जो अन्य राज्य से हैं और अन्य राज्य से भी महिलाएँ, क्योंकि पुरुषों के लिए ये चीज़ पहले ही क्लियर कर दी गई थी, उनका तो नब्बे से पहले पे सिलेक्शन था ही नहीं। ये बाद में महिलाओं के लिए आया है, हालाँकि महिलाओं का भी उसमें कुछ कन्फ्यूज़न था, उस चीज़ को लेकर काफ़ी टाइम तक फॉर्म को भरने में भी भ्रांतियाँ चलती रही थी। अब इस समय पर अन्य राज्य की महिलाओं के साथ भी नियुक्ति पत्र देने के बाद उसे स्थगित करना सही नहीं लगता, या तो पहले ही कर लेते तो भी ठीक था, क्योंकि किसी के हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर हो और फिर उसको ले लिया जाए, नहीं लगता अच्छा। सबकी भावनाएँ होती हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन इसमें ये क्लियर है कि जो बिहार के कैंडिडेट हैं, चाहे वो महिला हैं या पुरुष हैं, वो सेफ हैं। उनके अगर 90 या 60 परसेंट से कम है, अगर वो बिहार के हैं तो वो सेफ हैं। क्यों? क्योंकि आप पर रिजर्वेशन लागू होता है, आप पर डोमिसाइल लागू होता है, इसलिए आप सभी डोंट वरी रहिए। अदर स्टेट की फीमेल के लिए बात है, जहां पर उनका अगर सी टेट में 60 प्रतिशत से कम अंक आया है तो उन अभ्यर्थियों के बारे में है। और बाकी डिटेल नीचे उन्होंने दिया हुआ है, रोल नंबर भी दिया है और उन अभ्यर्थियों का नाम भी दिया हुआ है। अब इसको देखो, नीचे आप इसका स्टेटमेंट पढ़ेंगे। उपर्युक्त विषयक अंकित करना है कि BPSC TRE 2 द्वारा बिहार राज्य के बाहर के वैसे महिला अभ्यर्थी जिन्हें सीटेट परीक्षा में 60 प्रतिशत से कम अंक प्राप्त होने के कारण काउंसलिंग कराए जाने के बाद तदर्थ नियुक्ति पत्र स्थगित रखा गया की सूची निम्नवत है। उन्हें नियुक्ति पत्र उस समय भी नहीं दिया था, स्थगित रूप में रख दिया था, नाम वाम सब थे लेकिन प्रोसेस आगे नहीं चलाया गया था, उसे रोक दिया गया था क्योंकि यह मामला क्लियर होना बाकी था, जो कि आज क्लियर हो गया है। तो उनके नियुक्ति पत्र को स्थगित कर दिया है और ये वो लिस्ट है, यहाँ पर लिस्ट देख सकते हैं। ये अभ्यर्थी बाहर के हैं, साक्षी नाम है, रूबी चौरसिया, ऋषा, सुधा वर्मा, सीमा जायसवाल, निक्की और सुजाता और रेखा सिंह, ये उनके रोल नंबर हैं। और 6 से 8 में इन सभी ने अप्लाई किया था। Math science, math science, Sanskrit, math science, math science, English और मैथ साइंस ये है। और संबंधी प्रतिवेदन भवदीय सेवा में समर्पित है। इन सभी का जो नियुक्ति पत्र है उसको स्थगित कर दिया गया है सी टेट के कारण। अब इसमें आप परेशान ना हो, सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है क्योंकि जैसे कहते हैं ना, little knowledge is a dangerous thing, पूरा ना किया जाए उसको तो परेशान हो जाते हैं। हमारे बीपीएससी जो बिहार के कैंडिडेट थे वो परेशान होने लगे, उनके कमेंट्स आने लगे, भाई ऐसा नहीं है, जो बिहार के हैं उनके भले ही अगर वो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और नाइन्टी से कम है, सिक्सटी परसेंट से कम है, आप सेफ हैं। यह बात अदर स्टेट की, वो भी फीमेल की हो रही है और फीमेल का भी ये है। और आप देख सकते हैं इन सभी का नियुक्ति पत्र स्थगित कर दिया गया है। और इसके रिगार्डिंग और बीपीएससी का पूरे जितना भी बीपीएससी के रिगार्डिंग कोई भी न्यूज़ आता है तुरंत मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से बताती हूँ, इसीलिए प्लीज़ चैनल जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि बीपीएससी से रिगार्डिंग प्रत्येक अपडेट से आप अपडेट होते रहें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.